चलती लोकल ट्रेन में यात्रियों का मुबाइल छीनने वाले आरोपी को डूमबे वली आरपीअफ ने किया गिरफतार मैं वो अफजल सेक और आप देख रहें मुबाइटीवी डूमबे वली आरपीअफ ने एक कारवाई करते हुए एक चोर को गिरफतार किया है जो की चलती लोकल ट्रेन में यात्रियों का मुबाइल और पर्स छीनने वाला या आरोपी था जिसे अब पुलिस ने गिरफतार कर लिया है और इसी दर्मियान एक 57 वर्षिये बुजूर्ग शिवाजी विष्णू बोगाडे नाम के यात्री के हाथ से जो है मुबाइल चिल लेता है और फरार होने की कोशिश करता है बोगाडे जब चिल लाते है कि मेरा मुबाइल लेकर के यात्री भाग रहा है और वहीं पर ड्यूटी पर तैनाद आर्पी अफ द्वारा सुना जाता है कि किस तरीके से यात्री चिल ला रहा है कि उसका मुबाइल को लेकर के भाग रहा है जिसके बाद पुलिस द्वारा उसे एक किलो मीटर दूर तक दोड़ाया जाता है फिर उसे फिल्मी अंदाज में पकड़ लिया जाता है गिरफतार करने के बाद आरपी अफ दौरा जो है डूम्बी वली आरपी अफ को सौप दिया जाता है सारूपी को लेकिन हम आपको बता दे रेलवे परशासन पर आए सवाल खड़े होते कि कैसे मुंबई की लाइफ लाइफ लाइन में चलती ट्रेन में चड़ते और उतरते समय कैसे यात्रियों के हाथ से मुबायल चैन पर्स ऐसे संगीन अपराद जो है वो अंजान दिये जाते जिसमें हमेशा आरोपी फरार हो जाते ऐसे में यह आरोपी पुलिस के हाथ चड़ गया लेकिन एक सवाल फिर से पुलिस परशासन और रेलवे के उपर खड़ा हो गया है कि कब तक इसी तरीके से चलती ट्रेन में जो है और लूट मार अंजाम दी जाएगी और कब तक इसी तरीके से पुलिस दो है इन पर कारवाई करेगी तो उसमें एक चोर ने क्या यात्री का अपने डेले हाथ से पकड़ के रखा था मोबाईल तो उसको चीन के जैसे लोकल शुरू हुई तुरंत नीचे उतर कूद के भाग गया तो जिस यात्रीका मोबाईल चोरी हुआ था उसने जोर से चोर चोर चिल लाया तो वहां डूटी पे हमार स्टाप महिला अरक्षक परतिवा सर्मा एक MSF स्टाप और एक ज्यार्प का स्टाप दें उन्होंने उनका तुरंत पिछा किया वह चोर उतर के पोपर इस्ट में जो जुगी जोपड़ियों में उधर भागा तो उसके पीछे दोड़ करके उसको वहां से पकड़ के लेके सब्सक्राइब करें मुंबई टीवी मैं अफजल सेख फिर हाजिरूगा एक ने नियूस के साथ